सब्सक्राइब कीजिए टिकफर फ्रेशर यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दवाईए हमारे लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों आप देखरें टिकफर फ्रेशर यूट्यूब चैनल और मैं हूँ शुभं का पिश्वे आज मैं आपको कुछ ऐसे मज़दार एंडरोड एपस के बारे में बताने वाला हूँ जो किसी कारण से आपको प्ले स्टोर पर नहीं मिलेंगे पर वो एप्लिकेशन इतने यूसफुल है कि आप उन्हें डाउनलोड करके यूस कर सकते हैं मैं इस वीडियो में आपको रूटेड और अन्रूटेड फोन दोनों के लिए एपस बताऊंगा सो इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखे फर्स्ट अप्लिकेशन है वीडियो डर इस एपको यूस करके आप किसी भी साइट से वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं जैसे यूट्यूब, फेस्बुक, इस्टेग्राम यहां आपको बहुत सारे साइट के आप्शन्स मिलते हैं हो सकता है आपने पहले ट्यूब में यूस किया होगा पर बिलीब में यह एप्लिकेशन उससे बहुत अच्छा है नहीं सिर्फ इंटरफेस में, बल्कि फीचर्स में भी किसी वी वीडियो को डाउनलोड करने के लिए बस आपको इस आईकन पर टैप करना है क्वालिटी चूज करना है, फिर स्टार्ट डाउनलोड करना है इस एप में आप एक साथ बहुत सारे टैप ओपन कर सकते हैं सेकेंड अप्लिकेशन है एप्टाइड यह बिसिकली एक एप स्टोर है जिससे आप एप्स इंस्टॉल कर सकते हैं अब आप सोच रहे होने कि जब प्ले स्टोर है तो इस आप की क्या जरूरत एप्टाइड से ना ही सिर्फ आप प्ले स्टोर के एप्स इंस्टॉल कर सकते हैं बल्कि वोग सारे एप्स जो इस प्ले स्टोर पर अवलेवल नहीं हैं उनको भी इंस्टॉल कर सकते हैं Apptoid में आपको Spot & Share का option मिलता है, जिससे आप किसी भी app को अपने friends के साथ share कर सकते हैं. जब आप किसी की app store को follow करेंगे तो उनका apps timeline में show होगा. Apptoid में आप login करके अपना app store भी create कर सकते हैं, जिरें दूसरे लोग follow कर सकते हैं. इस app में आपको rollback का option भी मिलता है, जिससे यूज़ करके आप किसी भी application के previous version को दोबारा install कर सकते हैं. इस application में आप download को schedule भी कर सकते हैं. 3rd app है MI Explorer, जिससे आप Solid Explorer & ES File Explorer का combination भी कह सकते हैं. अगर आपका file manager slow काम करता है, तो आप इस app को जरूर इंस्टॉल करें. इस app में आपको Solid Explorer जैसे UI के साथ ES File Explorer के powerful features भी मिलते हैं. जैसे file encryption, file compressor, आप इसमें एक से ज़्यादा tabs open करके, अपने files को copy & move कर सकते हैं. इस screen & theme chain कर सकते हैं. आप इस app में add song को भी install कर सकते हैं. और भी बहुत सारे settings आपको इस app में मिलते हैं, जो आप इस screen पर देख सकते हैं. फूर्थ application है Wiper. अगर आपको music सुनना पसंद है, और आप अलग-लग music players & equalizers को try करते रहते हैं, तो Wiper आपके लिए ultimate app बन सकता है. Wiper एक feature loaded equalizer है, जो सिर्फ rooted phones में काम करता है, पर इस app में आपको fidelity control, differential surround, spectrum extension जैसे बहुत सारे amazing features मिलते हैं. अगर आपके पास कोई rooted phone है, तो आप इस app को जरू try करें. फिफ्थ app है OG Insta Plus. आप अगर Instagram यूज़ करते हैं, तो कभी न कभी आपको किसी photo को zoom या download करने का मन जरूब किया होगा. इस app से आप Instagram के photos को बहुत आसानी से zoom & download कर पाएंगे. अगर आप भी एक TV show & movies के addict है, तो यह app आपकी जिन्दगी बना सकता है. इस app में आप अपने favorite source को online देख सकते हैं और उसे download भी कर सकते हैं. आपको ना ही किसी torrent website पर जाना है और ना ही किसी software को use करना है. बस search करें और download करें. इस application को use करने के लिए आपके पास एक rooted phone होना जरूरी है. इस app से आप अपने WhatsApp में बहुत सारे extra features को add कर सकते हैं. जैसे internal video player, print chats, आप यहां से इन सारे features को enable कर सकते हैं. आपको अगर emoji का sock है तो आप यहां से उन्हें add भी कर सकते हैं. इस application को use करने के बाद आप full resolution में photos send कर सकते हैं. WhatsApp group के limit को भी change कर सकते हैं. और अपने WhatsApp के theme को भी change कर सकते हैं. 8th application है fdroid. यह basically एक open source app market है, जहां से आप बहुत सारे चोटे बड़े apps को install कर सकते हैं. इस app में आपको बहुत सारे categories मिलते हैं. अगर आपको अलग-अलग sources से apps try करना अच्छा लगता है, तो आप इस app को जरूर install करें. लास्ट application है Wi-Fi Game. यह application कुछ लोगों के लिए बहुत फायदे मन साविध हो सकते हैं. इस app को यूज़ करके आप अपने Android phone से पता कर सकते हैं कि कौन-कौन आपके Wi-Fi से connected है, और अगर आप चाहे तो उनको block नहीं कर सकते हैं. इस वीडियो में फिलाल इतना ही, ऐसे और भी बहुत सारे apps है जो Play Store पर नहीं है, तो अगर आप इस वीडियो का part 2 दिखना चाहते हैं तो नीचे comment करके मुझे बताए, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो like करे, share करे और इस channel को subscribe कर ले जिससे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।